नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल kala lekhan पर आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज हम भारतीय चित्रकला का पुनर्जागरण काल पर चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की परिचर्चा। परिचर्चा शुरू करने से पहले हम पुनरुत्थान काल या भारतीय चित्रकला के पुनर्जागरण काल से की पृष्ठभूमि के विषय में चर्चा करनी आवश्यक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय से कंपनी के हाथों से शासन सत्ता निकलकर सीधे ब्रिटिश शासन के अधीन आ गई। अंग्रेज भारत पर लंबे समय तक उपनिवेश के रूप में अपना राज्य स्थापित करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने भारतीय कला एवं संस्कृति पर वार किया और इसकी तीखी आलोचना की। वह अपने एजेंडे में काफ़ी हद तक सफल भी रहे, परंतु यहाँ का पढ़ा लिखा वर्ग जो अंग्र जो अंग्रेजी शिक्षा में निपुण था, उसने वहाँ की क्रांतियों, वहाँ के मानव मूल्यों, स्वतंत्रता आदि का अध्ययन किया, जिसका भारत में आकर प्रचार करने लगा, जिससे यहाँ के लोगों में अपनी स्वदेशी भावना भी जागृत हुआ और वह तुलनात्मक तरीके से यह भी सिद्ध करने लगा किस प्रकार से अंग्रेज़ों द्वारा फैलाए गए भ्रम ने हमको हानि पहुंचाई। हम हम प्राचीन समय से हर प्रकार से सक्षम हैं और इनसे किसी भी प्रकार से कम नहीं है। यह जो हमें आधुनिकता के नाम पे सिखा रहे हैं वह सरासर एक धोखा है। अब हम इस संबंध में कुछ विद्वानों के दिए गए वक्तव्यों के विषय में पढ़ेंगे। लॉर्ड मैकाले ने लिखा, पूरे भारत का साहित्य एक ब्रिटिश अलमारी में रखी रद्दी के बराबर है। ठीक इसी समय हड़प्पा सभ्यता और प्रागैतिहासिक काल के चित्रों की खोज ने हमारी सभ्यता और कला की प्राचीनता मानव इतिहास के प्रारंभ तक ले आती है। इस खोज ने भारतीयों को काफ़ी सबलता प्रदान की तथा उनके मन में नया विश्वास भी जगा दिया। पुनर्जागरण काल का प्रभाव राजनीतिक, सांस्कृतिक क्षेत्र के साथ साथ कलात्मक वातावरण पर भी पड़ा। अवनींद्र नाथ के नेतृत्व में भारतीय कलाकारों ने पुनर्जागरण आंदोलन को आगे बढ़ाया। भारतीय कला की आलोचना करते हुए अंग्रेज अधिकारी वर्डवुड ने लिखा, उबला हुआ चर्बी से बना पकवान भी आत्मा की उत्कट निर्मलता तथा स्थिरता के प्रतीक का काम दे सकता है। ई वी हैविल ने अंग्रेज विद्वानों द्वारा फैलाए जा रहे भारतीय कला के विषय में अफवाहों को पहचाना और उन्होंने भारतीय कला की महानता को पहचाना और सारे संसार को अपने लेखों और अपनी किताबों से परिचित कराया।
ईवी हेवेल मद्रास कला कला विद्यालय से कलकत्ता कला विद्यालय आए। उन्होंने अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय कला को लेकर फैलाए जा रहे किए जा रहे सौतेले व्यवहार को देखा, जिससे वह अत्यंत आहत हुए। इन्होंने भारतीय कला को हर प्रकार से श्रेष्ठ माना तथा भारतीय चित्रकला की विशेषताओं को बताते हुए यूरोपीय कला कहा, यूरोपीय कला तो केवल सांस्कृतिक वस्तुओं का ज्ञान कराती है, पर भारतीय कला सर्वव्यापी, अमर तथा अपार है। ईवी हैवेल के अथक प्रयासों से विदेशी विद्वानों का भी भारतीय कला के प्रति सोच बदली, उनके दृष्टिकोण में कुछ नरमी आई। ईवी हैवेल तत्कालीन तत् तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन से आज्ञा लेकर यूरोपीय शैली में बने चित्रों को बेचकर भारतीय लघु चित्र शैली तथा अजंता शैली की प्रतिलिपियाँ कला विद्यालय की कला दीर्घा में लगाई। ईवी हैवेल की लोक कला लोकपट चित्रकला के साथ साथ भारतीय कला पर ideal of Indian art, Indian painting and sculpture, the Bengal Pat, Ajanta frescoes जैसी पुस्तकें निकाली, जिनमें उन्होंने भारतीय चित्रकला के विषय में विशद जानकारी प्रदान की। Stella Kramrisch, N C Mehta, R M Rawal, Karl Khandalavala तथा आनंद कुमार स्वामी ने भी भारतीय कला पर अपनी दूरदर्शिता तथा लेखन के द्वारा विश्व को परिचित कराया। ओसी गांगुली ने रूपम पत्रिका का संपादन किया, जिसके माध्यम से भारतीय कला पर कुछ दिलचस्प टिप्पणियाँ की। भारतीय कला की वास्तविक रूप को संसार के सम्मुख प्रदर्शित किया। थियोसोफिकल सोसाइटी में जेम्स एच काजिन की सहायता से व्याख्यान मालाओं एवं प्रदर्शनियों को आयोजित किया। 1907 में Indian society of oriental art की स्थापना की गई, जिसके सभापति Lord Kitchener, John Woodroffe, Gaganendra Nath, अवनींद्र नाथ, समरेंद्र नाथ ठाकुर, जैमिनी प्रकाश, समरेंद्र नाथ ठाकुर आदि सदस्य थे। तत्कालीन बंगाल के गवर्नर कारमाइकल तथा लॉर्ड रोनाल्डसे ने पुनरुत्थान के इस आंदोलन को हर प्रकार से प्रोत्साहित किया। जापान के प्रसिद्ध कलावेत्ता और दार्शनिक विद्वान ओकाकुरा 1902 में भारत आए। ओकाकुरा से अवनींद्र नाथ अत्यधिक प्रभावित हुए। ओकाकुरा पूर्वी कला के प्रबल समर्थक तथा पश्चिमी देशों की कला के मुखर विरोधी भी रहे थे। 1903 में इनकी पुस्तक ideal of the east I. Okakura ने अपने विचारों से भारतीय पुनर्जागरण काल के इस आंदोलन को काफ़ी प्रभावित किया। अवनींद्र नाथ ने दो जापानी चित्रकारों से शिक्षा प्राप्त की।
और चीन, जापानी, भारतीय शैलियों के समन्वय से एक नवीन शैली को जन्म दिया, जो wash shaili, बंगाल शैली या पुनरुत्थान शैली या पुनर्जागरण शैली के नाम से भी जानी जाती है। चित्रकला के पुनरुत्थान शैली या पुनर्जागरण का, जागरण काल के प्रवर्तक अवनींद्र नाथ ठाकुर थे तथा इसमें असित कुमार हल्दार, नंदलाल बसु इनके प्रमुख सहायक रहे। यह कला आंदोलन बंगाल से प्रारंभ होकर पूरे देश में फैला। इस प्रकार से हम कह सकते हैं पुनरुत्थान काल का यह आंदोलन बंगाल में भारतीय चित्रकला के लिए एक नवीन सवेरा सिद्ध हुआ, जो धीरे धीरे शिखर पर पहुंचकर संपूर्ण देश को अपने प्रकाश से प्रकाशित करता रहा। इस कला आंदोलन ने भारतीय कलाकारों में अपने अतीत के गौरव से प्रेरणा लेने के लिए प्रेरित किया तथा नवीन वैश्विक ज्ञान को भी अपने सृजन में सम्मिलित करने के लिए प्रोत्साहित किया। इसी आधार पर आगे चलकर भारतीय चित्रकला का विकास हुआ। पुनर्जागरण काल के प्रमुख चित्रकार अवनींद्र नाथ ठाकुर, असित कुमार हल्दार, नंदलाल बोस, शैलेंद्र डे मजूमदार आदि। पुनर्जागरण काल से संबंधित कुछ प्रश्न। भारतीय चित्रकला का पुनर्जागरण कहाँ से प्रारंभ हुआ? बंगाल से। भारतीय चित्रकला के पुनर्जागरण काल को अन्य नामों से किन नामों से जाना जाता है? जाना जाता है पुनरुत्थान, भारतीय चित्रकला का पुनरुत्थान काल या wash shaili के नाम से भी जाना जाता है। पुनर्जागरण काल का श्रेय या या पुनर्जागरण काल को काल का मुख्य चित्रकार या प्रवर्तक माना जाता है अवनींद्र नाथ ठाकुर। पुनर्जागरण किस भावना का प्रतिफल था? स्वदेशी। स्वदेशी भावना का प्रतिफल किस विद्वान ने कहा? ओशी गांगुली ने। किस पत्रिका में छापा? रूपम। पुनरुत्थान के कलाकारों कलाकार प्रभावित थे भारतीयता से। दृश्य कलाओं में पुनर्जागरण काल का सबसे अधिक प्रभाव किस पर पड़ा? चित्रकला पर। कथन, पुनर्जागरण से कलाकारों में एक नवीन चेतना का उदय हुआ। कारण, अंग्रेजी विचारधारा के खिलाफ यह एक आंदोलन था। ये दोनों कथन इसमें सही हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर यह अच्छा लगा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ ही अगर कोई सुधार सुधार या कोई सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।